Hello so S K electronics work में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। दोस्तों आज हम यहाँ हिकविजन का सेटअप लगाने जा रहे हैं। हिकविजन का जो मतलब कैमरे होते हैं, सीसीटीवी कैमरा, तो हिकविजन काफ़ी अच्छा माना जाता है कैमरे। वैसे कैमरे तो हर तरह के, लेकिन जैसा कस्टमर का बजट हो उसके हिसाब से होता है। हिकविजन दोस्तों कैमरे जो होते हैं हमारे दो तरह के आते हैं, एक आपका इको, एक रेगुलर। तो रेगुलर में तो वीडियो क्वालिटी कुछ अलग ही रहती है और एच डी भी, नॉन एच डी भी। तो हम यहाँ पे एच डी और रेगुलर कैमरे लगाने जा रहे हैं। रेगुलर थोड़े से महंगे होते हैं, इको थोड़े सस्ते होते हैं, उसी हिसाब से डी वी आर आता है। तो हमने यहाँ पे डी वी आर लिया है और प्लस अभी हमने छः कैमरे ले रखे हैं, चार बुलेट और आपके दो डोम कैमरे। दो डो, डोम कैमरे अंदर इंडोर में लगाए जाते हैं और जो बुलेट कैमरे होते हैं आउटडोर में। तो ये डी वी आर है मेरा। डी वी आर के साथ में एक हमारा अडेप्टर मिल जाता है यहाँ पे बारह वोल्ट का, और वो एक डेढ़ एम्पेयर का होता है, और हमारे उसके साथ एक माउस भी मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा दिया गया है। और यहाँ पे हिकविजन का हमारा डी वी आर रखा हुआ है जो कि एट चैनल का है। यहाँ पे इसकी जो हमारी हार्ड डिस्क लगती है उसके पावर कोड और हमारी उसमें जो डी सी वाले या डाटा कनेक्शन होता है वो। तो ये है मेरा एट चैनल का डी वी आर दोस्तों, जो कि एच डी एम आई और वी जी ए दोनों सपोर्टेड है और ऑनलाइन के लिए इसमें लैन केबल दिया गया होता है। तो इसे हम टोटल इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉलेशन के लिए और क्या क्या चाहिए हमारे कैमरास, डोम, बुलेट दोनों और आपका डी वी आर और एक एट चैनल की यानी कि दस एम्पेयर की सप्लाई। तो दोस्तों यहाँ पे ये अंडरग्राउंड फिटिंग में पहले ही ऑलरेडी वायर डले हुए हैं जो कि मैंने यहाँ निकाल रखे हैं, ये देख सकते हो। फिलहाल यहाँ पे छः वायर निकले हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें करना क्या होगा दोस्तों, इन वायर को छीलना होगा। उनके एक मैं कोडिंग बताऊंगा, इनके कनेक्शन बताऊंगा, बी एन सी कैसे लगती है वो बताऊंगा, जो जो इसमें सामान लगता है, क्या क्या सामान की ज़रूरत होती है, क्या क्या औजारों की ज़रूरत है, वो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एक कैमरा यहाँ लगेगा और एक कैमरा यहाँ पे, और बाकी चार हमारे आउटडोर में लगेंगे, वो हम लगा के दिखाएंगे आपको। तो सबसे पहले हमें अपने डी वी आर को खोलना होगा। डी वी आर के लिए हमें एक हार्ड डिस्क की ज़रूरत होगी। अगर आप दोस्तों टू टी बी की हार्ड डिस्क डालते हो एट कैमराज पे, तो करीब करीब फुल एच डी में आपको बीस बाईस दिन की आपके बैकअप मिल जाएगा। तो यहाँ पे जैसे हम इसे डी वी आर को ओपन करेंगे, उसके अंदर हमारा पेच मिलेंगे हार्ड डिस्क लगाने के, और हार्ड डिस्क लगाने के लिए जो हार्ड डिस्क को पावर जाती है उसके लिए चार वायर की एक पिन मिलेगी और एक मिलेगी दोस्तों दोस्तों उसके डाटा ट्रांसफ़र के लिए। तो मैं जल्दी से एच डी यहाँ पे जो हमारा डी वी आर है मैं इसको ओपन कर लेता हूँ पीछे से चारों पेज खोल के। तो मैंने खोल लिया। तो हमें सबसे पहले इसमें हार्ड डिस्क इंस्टॉल करनी होगी। कम से कम अगर एट जी आप एट कैमरा यूज़ कर रहे हैं, आठ कैमरा लगा रहे हैं, तो दोस्तों आपको to T B hard disk उसमें चाहिए चाहिए जो कायदा बनता है। One one T B four जो आपके फोर चैनल का होता है, यानी कि जो आप सिर्फ चार कैमरा यूज़ करना चाहते हैं तो आप वन टी बी लगा सकते हो, यानी कि एक हज़ार जी बी। तो यहाँ पे हम मैं दो हज़ार जी बी यूज़ करने जा रहा हूँ, तो मैंने इसमें फ़िलहाल डेटा वाला लगाया केबल। फिर उसके बाद में यहाँ जो इसमें हमारी डी सी जो जाती है एक बारह वोल्ट और पाँच वोल्ट, तो इस कनेक्टर को भी लगा देंगे।
ये इसमें आसानी से लग जाएगा। दोस्तों हमारे चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दो। जो हमारे नीचे आप रेड कलर का एक देख रहे हैं पट्टी, उसे ब्लैक कर दो। ये सब्सक्राइब से हमें दोस्तों मोटिवेशनल मिलता है, अच्छे से अच्छे वीडियो लाने की कोशिश करते हैं हम आपके लिए। तो प्लीज़ अगर आप कुछ नहीं दोस्तों सब्सक्राइब तो कर सकते हो और वीडियो अच्छे तो लाइक करना देना दोस्तों। दोस्तों देखिए हमने ये यहाँ पे हार्ड डिस्क को लगा देना, जहाँ पे आप किसे नीचे लगाओगे आप चार पेज लगाने के लिए इसमें दिया गए होते हैं। तो मैं यहाँ पे चारों पेज को कस लेता हूँ, लगा देता हूँ और फिर आपको कनेक्शन इसके करके दिखा देता हूँ। क्योंकि जो हमारा डी वी आर होता है दोस्तों उसके हार्ड डिस्क उसके साथ नहीं आती है, हमें अलग से लेनी पड़ती है। अगर किसी कस्टमर के पास आप लगा रहे हो तो उसको ये चीज़ पहले बोलनी पड़ती है। हार्ड डिस्क सप्लाई ये सब चीज़ अलग अलग आती है, इनका प्राइस एक जगह रख के जब बताया जाता है, ठीक है। तो हार्ड डिस्क की यहाँ पे मैंने पिन लगा दी और जो डीसी वाली है वो भी लगा दी, वहीं पे पास में ही दिया गया होता है। और डीवीआर को आपको पैक कर देना और बाकी इसमें कुछ काम आपको नहीं करना है, ठीक है। तो डीवीआर के हम चारों पेज लगा देंगे, उसके बाद में हम अगला प्रोसेस आपको दिखाते हैं क्या करना होता है। एक दोस्तों हमें सप्लाई भी लेनी होती है, आठ कैमरास की होती है, एक फोर फोर कैमरास की आती है। चार कैमरे पे हमारी पाँच एम्पियर और दस एम्पियर यानी कि आठ कैमरे पे चलती है। तो वो कोई भी कंपनी ले सकते हो, उससे कोई डिपेंड नहीं है। तो ये जो वायर है मैं थोड़े थोड़े लंबे लंबे इसलिए छील रहा हूँ क्योंकि डीवीआर और सप्लाई में अलग लगाने जा रहा हूँ। तो जो हमारी थ्री प्लस वन की इसमें वायर लगी हुई है, एक वायर के अंदर हमारी वीडियो की पिन है और ग्राउंड है और तीन वायर इसमें अलग से दिए गए हैं, इसलिए इसे हमने थ्री प्लस वन कहा गया है। तो इनमें वायर को मैं छीला तो इसमें हमें बी एन सी लगानी होगी। एक बी एन सी दोस्तों लोहे की आती है, एक बी एन सी दोस्तों हमारी नो ऐसी आती है जो अंदर से सील्ड होती है। तो आप आपकी इच्छा आप कोई सी भी लगा सकते हो। दोस्तों मैं खुले वाले लगा रहा हूँ जो आर जे सिक्स केबल में भी लग जाती है। आर जे सिक्स केबल मतलब जो हमारा डी टी एच वगैरह के लिए छतरी के लिए केबल लगाया था उसमें भी। तो जो हमारा इसमें एक सफ़ेद वायर यानी कि रेड वायर निकला है, उसके अंदर एक बारीक वायर निकलता है वो वीडियो का होता है और साथ में ही उसका एक ग्राउंड का होता है। तो वीडियो वाली बीच वाली पिन होती है इसमें पिन में, और जो साइड की होती है वो ग्राउंड होता है, यानी कि अर्थिंग दिया हुआ था वीडियो के लिए। तो ये वीडियो की पिन मैंने अलग निकाल ली। बाकी जो इसमें अब तीन वायर बचेंगे हमारे दोस्तों, उसमें हम कनेक्शन कैसे करना है वो भी दिखाते हैं। तो इसमें तो हमने दोस्तों ये वीडियो की यानी कि आपका जो ये, ये पिन हमने लगा ली इसमें, ठीक है, बी एन सी पिन इस, और जब हम इस बी एन सी पिन को लगा दें इस पर टेप लगा के इसे फिट कर देंगे तो हमारी बी एन सी रेडी है। तो दोस्तों देखिए एक तरफ हमने छः बी एन सी लगा ली हैं फ़िलहाल। देखिए एक एक वायर जो हमारे वीडियो वाली वायर होती है केबल के अंदर उसमें बी एन सी लग गई, और एक तरफ दोस्तों ग्रीन और यहाँ पे ब्लू यानी कि नीला और हरे में हमने वोल्टेज दे दी। तो जो हमारा ग्रीन वाला है वो पॉजिटिव बारह वोल्ट का है, और जो हमारा यहाँ पे यहाँ नीले वाला है ये हमारा दोस्तों माइनस का है। तो फिलहाल अभी मैंने बारह वोल्ट की चार कैमरा की सप्लाई ली है मैंने टेस्टिंग के लिए, वरना मैं एट कैमरे की लगाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारे कनेक्शन, इसमें हमारी वीडियो हो गई और हमारा हरे वाला हो गया प्लस और नीले वाला हो गया माइनस बारह वोल्ट। और बाकी जो वायर हमारे एक्स्ट्रा निकलेंगे उसमें से वो से काट देंगे, ऊपर को छोड़ देंगे। अगर माइक लगाना चाहेंगे तो एक, एक में माइक भी लगा देंगे, क्योंकि एक डीवीआर में एक माइक लगता है।
तो इस तरह से हम बीएनसी सभी यानी कि ये पिन लगा देंगे कनेक्शन और हमारा डीवीआर आगे आगे दिखाएँगे हम कैसे कैसे आपको क्या करना है। ठीक है? तो किसी भी एक माइक में मतलब किसी भी एक कैमरे के साथ आप एक माइक यूज़ कर सकते हो, क्योंकि माइक एक ही काम करता है दोस्तों, ठीक है? तो ये हमारी कंप्लीट वीडियो की हो गई और यहाँ पे डीसी की हो गई और बाकी जो ये दो दो वायर खाली बचे हमारे ये ये हमने ऐसे ही छोड़ दिए, एक एक बचे। तो यहाँ तक हो गया हमारा, अगला प्रोसेस करते हैं। तो मैंने दोस्तों इसे मैं यहाँ पे बॉक्स ना लगा के से ऐसे ही सेट किया है। फ़िलहाल देखिए यहाँ पे मैंने इसमें से दो और ले आया हूँ मैं यहाँ पे, यानी कि टोटल आठ कैमरा कर लिए हैं मैंने यहाँ पे और आठ कैमरे की सप्लाई लगाई है। कनेक्शन वही है, पिन नंबर वाइज मैंने सभी सभी को लगा दिए हैं। देखिए यहाँ पे सभी बीएनसी लगा दी है, यानी कि दो केबल और लिया हूँ मैं एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे दोस्तों हमें ये तो लग चुकी है। अब जो यहाँ पे ऑडियो के लिए माइक लगाया है मैंने, पीले वाले वायर में मैंने वहाँ पे माइक लगाया है। और यहाँ पे जो दोस्तों मैं इनपुट दे रहा हूँ वो ऑडियो इनपुट में, और ये है दोस्तों हमारी लैन केबल। ठीक है, ये हमारा डीवीआर हमारा रेडी है। यहाँ से हमारा कनेक्शन हो चुके हैं और डीवीआर में कोई भी कनेक्शन नहीं है। ठीक है, ये तो सब कुछ आपको पता लगा, माउस की जगह यूएसबी में लगा सकते हो और रेड कैमरे की मैंने लगा दी यहाँ पे देखिए, नीले वाले पे काला और हरे वाले पे लाल, ये बारह वोल्ट दे दी है बस। अगर आप इसमें माइक लगाना चाहते हो किसी भी एक कैमरे के साथ में, मतलब किसी भी एक कैमरे के साथ में पीले वाले साथ आप माइक की प्लस लगा दीजिए और ऑडियो इनपुट दे दीजिए बस, और एक ग्राउंड दे दीजिए, बाकी आपका काम सारा काम हो जाएगा। तो इसमें डीवीआर में यही कनेक्शन रहता है। जैसे एक इसमें है, देखिए यहाँ पे जो ये तीन वायर दिए गए हैं, नीला और हरा तो मैंने प्लस बारह वोल्ट के लिया, पीले वाला हमने खाली छोड़ दिया। अगर इस पर चाहो तो माइक का लगा सकते हो, और जो एक है हमारा वीडियो को वीडियो में लगा दिया, बस ऐसे है कहानी। वरना ऊपर मैं जब कनेक्शन करूँगा कैमरा के, वहाँ पे आप बहुत आसान से समझ जाएंगे। बस ये हमारे कनेक्शन और कुछ भी कनेक्शन में नहीं है। ये हमारा वीजीए है, मैं इस वीजीए को लगा लेता हूँ। ऊपर की तरफ मैंने डिस्प्ले लगाई है एक, उसमें डिस्प्ले में आपको चला के दिखाऊंगा। तो हमने फाइनली लगा दिया यहाँ पे डीवीआर ओके है, कनेक्शन हो गए। एक कैमरा मैंने देखिए अभी फ़िलहाल यहाँ पे लगाया हुआ है, ये मैंने ऐसे ही कस दिया है क्योंकि यहाँ पे फोर सीलिंग हुई हुई है। और जो इसका दोस्तों उल्टा सीधे कैसे देखना है, आपका जो एलडीआर है, आधी एलईडी इधर आधी एलईडी इधर आएंगी, एलडीआर बिल्कुल बीचों बीच नीचे की तरफ आएगा। तो ये सीधा करने का रोटेट आप हर, हर अपने हाथ से अपने हिसाब से किधर भी कर सकते हो। और इसके साथ मैंने यहाँ पे माइक लगाया, माइक के कनेक्शन ऐसी है, पीला पीले में लाल प्लस वोल्टेज देने के, और अपना आप जोन सी लाइन में दे रखी है वहाँ पे लगा दोगे। और ये मैंने आउटडोर में लगाए हैं। अब आउटडोर कैमरा लगाने का तरीका बताता हूँ। देखिए मैंने लगाए हैं, अभी कुछ कैमरे रह रहे हैं, मैं उनको बिल्कुल आपको दिखाता हूँ कैसे कैसे लगाना होता है, क्या चीज़ देखनी चाहिए, क्या सावधानी रखनी चाहिए, क्या नहीं।
तो अब यहाँ पे देखिए देखिए सबसे पहले कैमरे के साथ एक टेम्पलेट आती है ड्रिल के लिए। तो ये हमने टेम्पलेट लगाया, उसमें यहाँ पे छेद मार लिए हैं। अब कैमरा ये वाला लगाना है हमें। इसे लगाने से पहले क्या सावधानी रखनी चाहिए वो चीज़ ध्यान देखिए। यहाँ पे तो हमने इसके बी एन सी कनेक्शन कर लिया, अभी कनेक्शन भी दिखाएंगे कैसे कैसे करने हैं। देखिए जो टेम्पलेट आती है उसको कैमरे को इसलिए आती है जिससे कि होल हमारे बिल्कुल आमने सामने हो हर कैमरे के साथ जो हम नया लेते हैं, ठीक। तो इसे लगाने से पहले कैमरे के एक सावधानी रखनी होती है। एक तो सबसे मेन चीज़, कैमरे के सामने कोई फ्लोट लाइट ना हो। जैसे ये हमारा कैमरा, इसे तो कहीं भी रोटेट कर सकते हैं, वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है, अप डाउन लेफ्ट राइट घुमा हुआ के कैसे भी, क्योंकि इसमें पेच दिए होते हैं, उसमें लॉक भी होते हैं। तो इसमें पेच है, जहाँ पे इसे सेट करना है वहाँ पे पेच कस के छोड़ दो, वहाँ सेट हो जाता है। पर लेकिन कैमरा लगाने से पहले एक चीज़ सावधानी है, सामने इतने एरिया में मतलब जितना इसका एरिया बैठता है वहाँ पे इसका कोई भी हमारी लाइट ना हो, लाइट का रिफ्लेक्शन सीधे ना हो, क्योंकि फिर एल डी आर वर्क नहीं करेगा। उसका जो रोटेशन है वो तिरछा बंका ना हो, बिल्कुल इस डायरेक्शन में रखना आपको। तो रोटेशन जैसे यहाँ पे इस तरह से बिल्कुल सीधा। अगर इसके सामने कोई लाइट पड़ती है तो नाइट विजन में प्रॉब्लम करेगा, नाइट विजन ऑन होगा कभी ऑफ होगा, ये प्रॉब्लम बनी रहेगी। तो इसके जितना भी एरिया आता है उसमें कोई लाइट इसके बिल्कुल लेंस पे फोकस ना कर रही हो, इस तरह से देखना है। और जो हमारा इसके आसपास का जो दीवार है उसके पास इसका से जो है ये हमारे दस दस जो हमारा वो बैठेगा दस इंच, दस इंच कैमरे के लेंस से साइड में होनी चाहिए दीवार, वरना उस पर रिफ्लेक्शन लग के आपका वापस आ सकती है, मतलब जो इसकी लाइट है उससे हम आपका night vision on off on off होता रहेगा। तो ये चीज़ खास ध्यान रखना है। जैसे मैं यहाँ पे भी कैमरा कस देता हूँ, मैं आपको बताता हूँ क्या चीज़। देखिए हमने यहाँ पे कैमरा कस दिया। जैसे कैमरा लेफ्ट और राइट में हम घुमाएंगे, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, पहले मैं इसके कस देता हूँ पेज तीनों। ये मैंने कैमरा कस दिया पूरा, ठीक है। अब लेफ्ट में और राइट में दीवार का इतना गैप होना चाहिए आगे के छज्जे से इसके कि हमारा जो पूरा एक ही हो अंग, मतलब जो हमारी गिचे खुल जाए, यानी कि कहने का मतलब एक तरह से दस इंच का फ़र्क होना चाहिए साइड में, वरना आपकी दीवार ज़्यादा चमकेगी, एरिया कम। समझ रहे हैं? जैसे ये, ये इतना एरिया, अब ये सीधा कर ये यहाँ का जो एरिया है ना, जैसे मैं परले वाला हाथ कर रहा हूँ, इतना एरिया आपका होना चाहिए, इतना कम से कम दस इंच तो होना चाहिए इतना एरिया। जब आपका इतना होगा तो दोस्तों दीवार का रिफ्लेक्शन नहीं पड़ेगा और आपकी इमेज भी बहुत अच्छी आएगी। और जहाँ पे आपको लगे लोकेशन आपके हिसाब में है भैया, जैसा कस्टमर कहे उसके हिसाब से रखनी पड़ेगी, वरना हमारी नहीं चलेगी वहाँ पे। पर अपना हिसाब भी लगा के चलना चाहिए। और कैमरे को थोड़ा सीधा रखना है, जो इसका छज्जा है बिल्कुल सीधा, तो इस हिसाब से रखना है। और बिल्कुल जहाँ पे भाई कस्टमर कहे वहाँ पे उसको लगा के छोड़ देना है, ठीक है। क्योंकि हमारा काम है दोस्तों लगाने का और कस्टमर का काम है कैमरे को लगवाने का। तो हम वहीं पे कैमरे को कस देना है, इसमें लेफ्ट राइट इधर उधर करने कसने का होता है। तो ये कैमरा हमारा बिल्कुल बढ़िया तरीके से लग चुका है, बिल्कुल सीधे डायरेक्शन में। तो ये है कैमरा लगाने का तरीका, ठीक है। अब कैमरे के दोस्तों कनेक्शन समझ लीजिए। भाई हमारा पावर कॉर्ड आ गई वहाँ से। अब देखिए हमारी इसकी यहाँ पर केबल आ गया। केबल में लगाएगा सबसे पहले एक बीएनसी, आप जो आर जे सिक्स में भी लग जाती है वो वाली ले सकते हो या कोई सी भी। ये है हमारे कैमरे के वायर और ये जो वहाँ से हमारे डी वी आर से जो वायर आए हुए हैं थ्री प्लस वन का वो। तो इसमें तीन तार दिए गए हैं और चौथा तार है हमारा वीडियो का। वीडियो का एक बीच वाला होता है जब इसे हम छीलते हैं यहाँ पे, और साइड वाला होता है ग्राउंड, जिससे हमारी वीडियो का ग्राउंड मिलता है, यानी कि क्लियरिटी थोड़ी अच्छी हो जाती है। तो जैसे यहाँ पे मैं इसे छीलता हूँ, जैसे हमारा आर जे सिक्स का केबल होता है उसकी तरह ही होता है ये, ठीक है। तो मैं यहाँ पे छीलता हूँ, जो इसके बीच वाला एरिया लिकड़ेगा, बिल्कुल बीच में जो तार लिकड़ेगा वो होता है हमारा दोस्तों वीडियो के लिए। तो हमें यहाँ पे बी एन सी पिन लेनी है कनेक्टर, तो इसको छील लेना है। ये हमने दोस्तों सील्ड वाली ली है, ठीक है। इसमें एक रेड वायर लिकड़ेगा, एक ब्लैक। तो रेड जो है वो आपका वीडियो का है, तो हमें रेड पे ही लगा देना है, यानी कि बीच वाले पे लगा देना है। रेड से मतलब नहीं है, बीच वाले पे लगा देना है, ठीक है। इसे बराबर छील लेते हैं हम। डीसी और बीएनसी, डीसी वाले को क्या बोलते हैं, मतलब जो डीसी पिन होती है ये होती है हमारी इसमें कैमरे को चलाने के लिए बारह वोल्ट देने के लिए। इसे मैं बराबर छील लेता हूँ यहाँ पे और मैं फिर आपको इसके कनेक्शन समझाता हूँ। अगर आप इसमें माइक लगाना चाहते हो तो आपको करना क्या है भाई, ग्राउंड तो एक ही रहेगा। फिलहाल यहाँ पे पहले इसकी देख लिए बीएनसी कैसे लगेगी। बीएनसी का यही है, वीडियो वाली पिन में जो बीच वाली तार रहेगा उस पर रेड वाला बीएनसी का, यानी कि बीच वाली पिन का, इसे लगा के यहाँ पे टेप मार देंगे। सोल्डिंग आयरन अगर आपका उपलब्ध हो ऊपर तो सोल्डिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे कर दी, इस पर हम टेप लगा देंगे, क्योंकि अगर आप यहाँ पे टेप नहीं लगाओगे तो मॉइस्चर जाएगा और आपका डल हो जाएगा, कैमरे की क्वालिटी डल हो जाने लगेगी। तो यहाँ पे हम जल्दी से इसकी टेप लगा लेंगे और इस पर इसे पैक कर लेंगे, यानी कि वीडियो की पिन को अच्छे से पैक कर लेना होगा, इसमें कोई भी ढिल्ला विल्ला नहीं रहना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे इस पर टेप लगा देंगे अच्छे से। इसके साथ में ही वीडियो की पिन के साथ ही एक ग्राउंड दिया गया होता है, जो कि हमारी बीएनसी के साइड वाला एरिया होता है, लोहे के एरिया। तो इसका ग्राउंड भी कनेक्ट ज़रूरी करना है आपको। ये लग गया, ठीक है। इसके ऊपर हम अब टेप मार लेंगे। अब बचे हमारे तीन तार। हमारा यहाँ पे यहाँ पे है ब्लू, ग्रीन और दोस्तों हमारा और दूसरा और दूसरा जो कलर है वो हमारा इसमें दे रखा है येलो वाला। तो जो ग्रीन था भाई हमने नीचे प्लस वाला लिया था, यानी कि बारह वोल्टेज के लिए, और जो हमारा यहाँ पे ब्लू था यानी कि नीला, वो हमने माइनस के लिए लिया था बारह वोल्ट के लिए। तो हमें यहाँ पे जो डीसी वाली पिन है इसकी प्लस है, वो प्लस पे जोड़ देंगे हरे वाला, जोड़ दिया, और नीले वाला जोड़ देंगे सफ़ेद वाले पे, यानी कि काले वाले पे, कहने का मतलब ये। तो इतना जोड़ने के बाद हमारा डीसी और बीएनसी चालू हो जाएगी। अगर आप इसमें यहाँ माइक लगाना चाह रहे हो तो जो एक तार इसका खाली बचा हुआ है केबल में से, उस पर माइक का पीले वाला वायर, और जो आपकी वो बारह वोल्ट दोगे, जहाँ पे इसमें आपने डीसी वाली पिन पे बारह वोल्ट दी, माइक को वहीं से बारह वोल्ट दे दो, कहानी ख़त्म। और आपको डीवीआर में कैसे लगानी है, डीवीआर में वही है सिंपल तरीका कि डीवीआर में जोन से पे भैया आपने माइक का तार लगाया वो इनपुट में दे दो और ग्राउंड दे दो, चला चलाया माइक, कहानी ख़त्म।
तो यहाँ पे हमारी बारह वोल्टेज आ चुकी हैं, मीटर से हमने चेक कर ली और डीसी भी चालू है, बीएनसी भी। तो ये बीएनसी हम कनेक्शन कर देंगे कैमरे में। हो गया। सबसे पहले वीडियो लगाएँगे, तब हम वोल्टेज लगाएँगे। तो हमने यहाँ पे दोस्तों वोल्टेज दे दी और हमारा यहाँ कनेक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। ठीक है, जब कनेक्शन आप इसमें कर लो तो आपको क्या करना है, टेप लेके आपकी डीसी पिन पे भी और बीएनसी पिन पे भी पूरे को पूरे को कवर कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं बीएनसी पिन को भी और डीसी को भी कर देना है। ये क्यों अवश्य है भाई, आपके वर्तमान में बारिश का मौसम भी आएगा, बारिश भी पड़ेगी सबसे ज़्यादा कम ज़्यादा, तो इसमें क्या होगा दोस्तों, आपकी बीएनसी में पानी जाने की वजह से आपकी कैमरे क्वालिटी थोड़ी ब्लर डल भी हो सकती है। तो ये चीज़ आपको दोस्तों बहुत ध्यान रखना है। देखिए हमने पूरे टेप लगा दी, ऐसे ही आपको डीसी वाली पे लगानी है। ये चीज़ सावधान रखने वाली होती है क्योंकि कंप्लेन वाला काम मत करो, काम अच्छा करो तो कस्टमर खुश हो जाता है। तो हमें यहाँ पे इस पर पूरे पे टेप लगा देनी होगी अच्छे से, पूरी की पूरी पिन पैक कर देनी होगी सील्ड। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमें इसे पूरे पे टेप लगा देनी है। ठीक है, अलग अलग पिनों पे लग गई दोस्तों। ठीक है, अब इसको हमें ऐसे ही छोड़ देना है। तो हमारे यहाँ पे बिल्कुल शील्ड पैक हो गई है ये पूरी। अब इसे जितना भी जो एक्स्ट्रा केबल, थोड़ा सा केबल एक डेढ़ मीटर आपको एक्स्ट्रा हमेशा रखना है जब आप केबल बिछाओ, ये चीज़ सावधान रखनी है, याद रखना है, किसी वजह से केबल कट जाए और कुछ हो जाए तो काम आ जाए। तो पूरा यहाँ पे केबल को इतना ऐसे लपेट के इस पर या तो कोई टाई बेल्ट हो तो टाई बेल्ट लगा दो या टेप हो तो टेप लगा दीजिए, और इसको यहीं पे छोड़ के गिट्टी मार के इसको यहीं छोड़ देंगे। ठीक है, अगर आप कस्टमर कहता है हमारी बैटन लगवाने के लिए तो बैटन लगा दो, वरना कोई दिक्कत नहीं है। एक हमारा दोस्तों इसका पीवीसी का बॉक्स भी आता है, जो ये B N C N C उसके अंदर आ जाती है, अगर हो अवेलेबल तो लगा लो, वरना कोई बात नहीं है। तो अब हमने दोस्तों कैमरों के सभी के कनेक्शन कर दिए हैं, सबके सेम है। अब यहाँ पे हम अपने सेटअप को उसे ऑन करते हैं, डी वी आर को ऑन करते हैं। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, सबसे पहले प्रोसेस आपका डिस्प्ले पे ही आएगा, हिकविजन इस तरह से लिखा हुआ, और जब आपका ऑन होएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा डी we are on हो रहा है। एक चीज़ याद रखनी है दोस्तों, अगर आप कस्टमर कहता है यूपीएस लगाने की, तो एक यूपीएस भी आप ज़रूर रिकमेंड करें, क्योंकि झटका लग जाता है लाइट का, अगर उतने झटके झटके में कोई कुछ प्रॉब्लम कुछ करके चला गया दोस्तों वो रिकॉर्ड उसमें नहीं होगा, क्योंकि जब तक आपका डी we are on होगा उस समय रिकॉर्डिंग नहीं करेगा, जब तक वो अपना नेक्स्ट वेक्स्ट पे ना आ जाए जब तक। तो नेक्स्ट करने के लिए कहेगा लैंग्वेज के लिए लैंग्वेज सेलेक्ट कर लो, और फिर कहेगा जो एक सौ एक हज़ार सी पी डायलॉग शो करेगा, तो यानी कि एक हज़ार सी पे सेट करना चाहोगे तो यस कर दो, और बाकी अपना ये जब ऑन होएगा तो यहाँ पे ये जो शो कर रहा है इसमें दोस्तों अपना पासवर्ड डाल लेना, पासवर्ड नहीं दिखाऊंगा मैं। तो मैंने यहाँ पासवर्ड तो डाल दिया कस्टमर का। उसके बाद में आपको एक्सपोर्ट के लिए कहेगा, जो भी इसमें हार्ड डिस्क पड़ी हो उसे आपको एक्सपोर्ट करके वो आगे नेक्स्ट चला जाना है। तो आपको नेक्स्ट नेक्स्ट कर देना है। एक दो बार आपको पैटर्न डालने के लिए कहेगा, अपना डेट अपनी जो भी अपना पैटर्न या अपना जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं वो भर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। जब आप इसे चलाओगे अपने आप समझ में आ जाएगा, आप मोबाइल चलाते हैं उससे भी बहुत ईजी है ये। तो इसमें आप कोई भी एक पैटर्न भर लीजिए, दो बार अटैम्प्ट के लिए कहेगा उसमें वो आपको पैटर्न भर लेना है, ठीक है।
तो हमारा पैटर्न हो गया, उसके बाद अपनी डेट वेट भर लेनी है। डेट डेट ऑफ़ बर्थ जो भी इसमें मतलब जो डेट है आज की वो भरनी है और अपना समय तिथि इसमें सब कुछ फिट रखनी है। और जो भी अपना ये और कुछ नहीं है और अपना नेक्स्ट कहेगा, अपनी फिर अपनी हार्ड डिस्क वार्ड डिस्क दिखाएगा इसमें। हार्ड डिस्क इंस्टॉलेशन के लिए अभी दिखाता हूँ आपको और इसे आपको नेक्स्ट करते जाना है सब कुछ। तो अपने आप रिकॉर्डिंग इसमें स्टार्ट हो जाएगी हार्ड डिस्क ऑन करते ही। तो अभी मैं आपको प्रॉपर ऑन करके दिखाऊंगा और हमने ये नेक्स्ट कर दिया, फिनिश कर दिया। तो अब दोबारा बंद करके हमने चलाया। अब तो हम ज़रा देखते हैं अगला इसका वो क्या रहता है। तो हमने सभी कैमरा इंस्टॉल कर दिए दोस्तों। डोम और बुलेट के दोनों के कनेक्शन सेम है, टेम्पलेट उसके साथ मिलती है, उसके हिसाब से होल करके उसमें लगा दीजिए, बहुत ईजी है। कैमरे की सेटिंग मैंने बता दी। लेंस जो होता है उसका, उसके नीचे आपका एलडीआर होता है एक, वो बिल्कुल बीचों बीच नीचे की तरफ आएगा तो कैमरा सीधा है, डोम कैमरा, अन्यथा तिरछा है। जैसे मैंने बताया आधी एलईडी इधर आएंगी लेफ्ट में, आधी राइट में। तो जब शुरू में ऑन करो तो नेक्स्ट आएगा लैंग्वेज के लिए और अपना जो आपने पैटर्न भरा वो पैटर्न मांगेगा। अगर कुछ सेटिंग चाहोगे तो आपने ये जो आपने इसमें पासवर्ड लगा के वो मांगेगा। तो यहाँ पे डेट वेट के लिए रिकमेंड करेगा, ये नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है आपको, यहाँ से आपको यह एग्जिट कर देना है। तो यहाँ पे अपनी डेट वेट जो भी है इसमें फिक्स कर लेनी है। नेटवर्क के लिए यहाँ पे मैंने ऑनलाइन कर दिया है ये जो हमने ऑनलाइन के लिए दोस्तों आपको इसमें लैन केबल लगाएं तो बेटर है, अगर आप इसमें ऑनलाइन पोर्ट से करते हो किसी चीज़ से तो वो बेटर नहीं है। तो ये इसमें जो हार्ड डिस्क थी देखिए दोस्तों दो हज़ार जी बी के अट्ठारह सौ तिरासी point zero two G B दिखा रहा है। तो ये दोस्तों हमारे हार्ड डिस्क इसके अंदर की बिल्कुल खाली है। और ये इसका दोस्तों अपना सब कुछ जो दिखा रहा है, कैमरे का सेटअप है, तो यहाँ पे जो प्लेटफॉर्म ऐसे यानी कि अपने नेट से कनेक्ट कर रखा है और ये नेट से हमारा ऑनलाइन हो रहा गया है। बस में जैसे नेट लगाओगे तो कनेक्शन में जाकर आपको बार कोड स्कैन करना है और परमिशन देनी है, पासवर्ड डालते ही आपका ऑनलाइन फ़ोन में हो जाएगा। तो यहाँ पे फिनिश कर देना है डेट वेट डाल के और आपका नेक्स्ट कर देना है। अपने आप आपके जो कैमरे हैं वो आपके जितने भी चल रहे हैं सेटअप पे वो आपके डिस्प्ले पे शो होने लग जाएंगे। अभी मैं ज़रा आपको दिखाता हूँ इसे फिनिश करके। ये अपने सारे उस पर स्टेप पे जाके नेक्स्ट के लिए कहेगा, फिनिश के लिए करेगा और आपके डिस्प्ले पे कैमरे आ जाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारे टोटल आठ के आठ कैमरे आ गए। हमने अभी फ़िलहाल यहाँ आठ कैमरे लगाए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों इसका प्ले बैक है और यहाँ पे इसकी फ़ाइल है और यहाँ पे इसके स्मार्ट यानी कितना कितना इसमें क्या चीज़ है, ए I P कैमरे ये चीज़ अगर इसमें इंस्टॉल है तो वो भी दिखाएगा। और सेटिंग है यहाँ पे इसकी, जब इसे आप चलाओगे सब कुछ आपको दिखा देगा ये। और इसका देखिए प्ले बैक है, ये यहाँ पे दिखा रही है कैमरे, इसमें आठ कैमरे इंस्टॉल हैं यानी कि जो लगा रखे हैं। और वहाँ पे जो अभी देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, अगर ये दोस्तों यहाँ साइड से कर सकते हो स्प्लिट, देखिए ये जो एरिया है यहाँ पे लिख रहा है स्प्लिट, मतलब तीन एरिया में लाना ज़्यादा चाहते हो या दो एरिया बड़ा या छोटे छोटे एरिया, जितने भी एरिया में लाना चाहते हो उस हिसाब से कर रखा है। देखिए डबल क्लिक करते हैं तो इमेज बड़ी हो जाएगी। देखिए ये डबल क्लिक करता हूँ सब कुछ क्लियर है। देखिए जैसे हम डबल क्लिक करते हैं लेफ़्ट साइड वाला तो हमारे यहाँ पे ये वाला कैमरा सेट किया था हमने भी। देखिए डबल क्लिक कर रहे हैं तो कैमरे देखिए सभी हमारे ओके चल रहे हैं क्लियरिटी के साथ। फुल एच डी कैमरा है। और देखिए जैसे मैं इस इमेज को लेता हूँ, देखिए देखिए बिल्कुल बढ़िया तरीके से। अब ये पूरे पे डिस्प्ले पे आ गया बैक करके। अगर मैं किसी इमेज को बड़ा करना चाहता हूँ या इधर उधर सेट करना चाहता हूँ तो कोई सी इमेज को कहीं पे ठा के भी सेट कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको पोर्ट चेंज करना होगा। फिर कैमरा वन को टू पे लगा सकते हो, टू को वन पे यहाँ से ही। तो यहाँ पे देखिए मैं चेंज करता हूँ, वन अपॉइंट सेवन किया मैंने। देखिए पहला बड़ा आएगा तो दूसरा अगर बड़ा चाहते हो तो उसको ठा के रख लीजिए, अगर इसको बड़ा चाहते हो इसे ठा के रख लीजिए, और इसे बड़ा चाहते हो तो उसे देखिए कोई सा भी बड़े पे ले सकते हो। दोस्तों हमारा कैमरा सेटअप लग के बिल्कुल रेडी है। हमने कैमरा यहाँ पे पूरा लगा दिया। देखिए जूम वूम में भी क्लियरिटी है। देखिए ये बंदा खड़ा हुआ है, इसका फ़ोटो बिल्कुल साफ चमक रहा है यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, हमारा कैमरा बिल्कुल सेटअप है। मैंने बता दिया आपको कैमरे, डोम, बुलेट, ये चीज़, और आपका एक डीवीआर, एक सप्लाई, बीएनसी और डीसी पिन और केबल और हैमर मशीन और ये सब चीज़ मैंने जो जो लगता है सामान मैंने वीडियो बना रखी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर भी मैंने बता दिया आपको क्या क्या सामान लगता है। बस ये सामान लगता है दोस्तों। एक कैमरे की तीन सौ से ढाई सौ, तीन सौ रुपये इंस्टॉलेशन लेते हैं खाली एक कैमरे की, बाकी जितने भी कैमरे होते हैं उसके हिसाब से, और बाकी जो अपना सामान लगता है उसका पैसा। तो आज के लिए इतना दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, आप अच्छे रहें। जय हिंद।